नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। और दोस्तों, इस वीडियो में हम mirch ki kheti के बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये जितने भी ये पौधे हैं, ये मिर्च का पौधा है और इसमें फलियां वगैरह सब कुछ लग चुकी हैं। और इसके पूरा हम डिटेल्स बताएंगे कि ये कब लगा था और इसमें खाद कौन सी पड़ी थी, सिंचाई कब हुआ था। तो इसी के विषय में यह वीडियो होने जा रही है। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये जो है एक बीघे में ये mirch ki kheti की गई है, मतलब बड़े बीघे से। और इसकी जो दूरी है ये चार फीट है और पौध से पौध की दूरी जो है वो ढाई फीट पे है। और एक जगह पे जो है दो पौधे जो है इसमें लगाए गए थे जब ये प्लांटेशन हुआ था। और अब तो ये तोड़ने के लिए रेडी हो गई है। अभी हम स्क्रीन पे आपको दिखाते हैं कि ये कितना ये पौधा जो है अच्छे तरीके से फूल फल ले रहा है। और दोस्तों आपको बता दें कि यह जो मिर्च का पौधा है, जब ये पौधा तैयार किया गया था, जिसे आप बेहन या फिर वेरन के नाम से जानते हैं, तो इसका बीज ला करके एक छोटी सी जगह पे इसका पौधा तैयार किया गया था। फिर इसको जो है, इसको खेत में जो है, जो मेड़ विधि से जो है इसकी जो है प्लांटेशन की गई थी। तो हम बता दें कि आपको ये जो है जब ये बीज से पौधशाला तैयार किया गया था तो वो समय था अगस्त के महीने में इसका पौध जो है तैयार किया गया था। और ये वैरायटी जो अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये देसी में आता है और ये हमारे यहाँ से नज़दीक में बनारस पड़ता है, तो वहाँ का ये रिसर्च जो है बीज है। और इसी में अभी हम लोग बी एन आर साठ तेरह करके एक बीज था, उसका भी प्लांटेशन किए थे कि मतलब एक खेत में दो वैरायटियाँ जो है इसमें जो है पौधे लगे हुए हैं। तो अभी तो ये हम देसी वैरायटी का आपको दिखा रहे हैं और आगे चल के अभी आपको हम दिखाएंगे जो बी एन आर कंपनी का है वो भी। तो इसका हम लोगों ने जो देखा था कि कब ये प्लांटेशन हुआ था, तो वो अगस्त के महीने में पौध तैयार किया गया था। मतलब ये जो है अगस्त के महीने में पौधा रेडी हो चुका था और उसी महीने में इस जो खेत में लगाया गया था ये मेड़ विधि द्वारा इसमें लगा भी दिया गया था। तो इसका बीज जो है जुलाई माह में इसको एक छोटी सी जगह पे जो है इसको डाल करके पौधशाला इसका तैयार किया गया था। उसके बाद जो है प्लांटेशन किया गया है। और देखिए क्या बेहतरीन रिजल्ट जो है ये स्टार्टिंग किया है, क्योंकि ये अभी इसका फर्स्ट तुड़ाई है, अभी ये तोड़ा नहीं गया है मिर्च। अब जैसे जैसे ये टूटेगा वैसे वैसे इसका पेड़ जो है और ऊपर जाएगा और फलियां और फूल जो है और भी लगना स्टार्ट करेंगी।
तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि कितना अच्छे से ये डेवलप कर रहा है। वैसे तो हमारे इस चैनल पे जो है मछली पालन से रिलेटेड सारी वीडियोज़ आती हैं, लेकिन इनका खेत जो है हम देख के हम सोचे क्यों ना इसको भी हम लोग वीडियो बना के आप लोगों के समक्ष जो है रखा जाए। और जिनके पास तालाब के बगल में या साइड में कोई भी थोड़ा बहुत अगर ज़मीन हो तो आप भी मिर्च की खेती कर सकते हैं, क्योंकि मिर्च का जो यूज होता है वो मैं साल के बारह महीने हर एक सब्ज़ी, हर एक मतलब जो भी खाना बनता है उसमें यूज ही होता है। तो इसकी डिमांड जो है साल भर बनी रहती है। तो उसी के चलते हम इसका वीडियो बना रहे हैं ताकि आप लोग इसके बारे में थोड़ा बहुत जान पाएँ। और आप देख रहे हैं ये तोड़ रहे हैं थोड़ा सा ले जाने के लिए घर के लिए, और पूरा स्क्रीन आपको घुमा के दिखा रहे हैं। ये एक बीघा है बड़े बीघे से, जिससे आप बीस बिस्से का बीघा बोलते हैं, उसी के हिसाब से ये खेतों में लगा है। तो चलिए अभी हम थोड़ा और आगे चल के आपको दिखाते हैं उधर साइड में, वहाँ पे बी एन आर साठ तेरह वैरायटी लगा हुआ है। तो थोड़ा सा उसका भी आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से वो भी फली फूल लिया हुआ है। जैसा कि आपको बता दिए हम, इसका जुलाई माह में जो है बीज जो है नर्सरी में तैयार किया गया था और इसका पौधा जो है अगस्त के महीने में रेडी हो गया था, तो उसको प्लांटेशन मेड़ विधि के द्वारा जो है किया गया है। तो ये देखिए, ये बी एन आर का साठ तेरह वैरायटी है, जो कि एक बेहतरीन रिजल्ट जो है आप लोग देख पा रहे होंगे, जो अच्छा सा ये फूल फल दोनों लिया भी है। और इसमें दोस्तों हमारे देखने में कहीं भी कोई पौधे पे कोई बीमारी वगैरह नहीं आई है, क्योंकि mirch ki kheti में हम अक्सर देखते हैं जो थ्रिप्स होते हैं या मकड़ी होता है, यही दोनों बीमारी जो है सबसे ज़्यादा लगती है, लेकिन इनके खेत में कोई भी बीमारी वगैरह ये सब प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए कितना बेहतरीन रिजल्ट दिया है। और ये बी एन आर साठ तेरह वैरायटी है, जिसका ये पौधशाला रेडी करके इसको प्लांटेशन किया गया था। तो दोस्तों इसको जो है जब इसको प्लांटेशन किया गया था तो उस समय जो है बारिश वगैरह हो रही थी, तो जैसे ही बारिश थमी तो उसके बाद जो है इसमें जो है जो आप बोलते हैं D A P, D A P plus potash plus इसमें यूरिया, इन सभी का जो है बीस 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 किलो का तीनों का मिश्रण बना करके ये जो मेड़ लगा हुआ है इसी के किनारे किनारे ये छिड़काव किए थे। फिर उससे के बाद जो है मिट्टियाँ जो है कुदाल से गुड़वाई करके और ये मेड़ पे फिर से इसको चढ़ा दिया गया था। तो खाद के रूप में ये तीनों चीज़ जो है 20 के जी डी ए पी, बीस के जी यूरिया, बीस के जी पोटास जो है इन्होंने इसमें जो है डाला हुआ है। उसके डालने के बाद जो है दो दिन बाद जो है इन्होंने सिंचाई की हुई थी, जो नालियाँ हैं तो नालियों में सिंचाई कर दिए थे। और नालियाँ बनाने का एक पर्पज़ ये है कि पौधे तक जो है पानी नहीं पहुंचता है, अगर ज़्यादा पानी लग जाता है तो इनका पौधा जो है आ, मतलब सड़न तना गलन की समस्या आ जाती, तो इसलिए इनको जो है मेड़ विधि से इसको लगाए हुए हैं। चूँकि ये लगाने का समय जो है बरसात का है तो बरसात में जो है अगर ऊँचे स्थान पे अगर पौधे का रोपण नहीं करेंगे तो वो गल सकता है पानी ज़्यादा होने के कारण। तो इसलिए ये पूरा मेड़ विधि से ये लगाए हुए हैं। अभी तो स्पेस दिख रहा है, लेकिन धीरे धीरे करके ये जैसे जैसे ये ग्रोथ करेगा वैसे वैसे इसका जो है जगह कवर होता चला जाएगा। तो दोस्तों ये जो है आ, mirch ki kheti अच्छी जो है हुई थी, तो इसलिए हम ये वीडियो शूट करके आप लोगों को दिखा रहे हैं। और आपको यह वीडियो कैसी लगती है हमें ज़रूर कमेंट करिएगा। और खेती से रिलेटेड और भी अगर मेरे आसपास में कोई भी खेती होती है तो उसका भी वीडियो हम इसी चैनल के माध्यम से अपलोड कर देंगे। दोस्तों हमारा चैनल और हमारा वीडियो कंटेंट आपको कैसा लगता है हमें कमेंट करिएगा। और जो नए भाई लोग आए हों प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम ऐसे ही वीडियो बना के आप सभी को दिखा सकें। तो देखिए पूरे पौधे को हम दिखा रहे हैं तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ना तो कोई ये बीमारी वगैरह का कोई प्रकोप इसमें नहीं है। अक्सर mirch ki kheti में दो जो है बीमारियां लगती हैं, एक लीफ कर्ल वायरस होता है, दूसरा जो है मकड़ी का प्रकोप होता है, तो वो उससे भी इन पे जो है फल वगैरह पे इम्पैक्ट पड़ता है। तो इन दोनों बीमारियों से इन्होंने छुटकारा पाया हुआ है, क्योंकि ये समय समय पे हर दस दिन पे एक स्प्रे ले लिया करते थे, एक मकड़ी की दवा का, एक थ्रिप्स की दवा का, जिससे इनके खेतों में कोई भी बीमारी नहीं आई हुई है। बीच बीच में आप लोग देख रहे हैं खरपतवार हुआ है, क्योंकि जब सिंचाई होती है तो खरपतवार जो है आ जाते हैं, लेकिन बोले हैं कि जो आदमी लोग होते हैं वो अपना निराई गुदाई करके इसको निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं इनका फली वगैरह अच्छे से आया है। अब ये मार्केट में जाने लायक ये रेडी भी हो गया। तो इनका फर्स्ट तुड़ाई जो है लगभग तीन क्विंटल माल इनका निकलेगा, जो कि आज का रेट है सत्तर रुपये पर केजी के हिसाब से ये जाएगा। तो थोड़ा सा हम भी आए थे घूमने के लिए, तो हम सोचे इसका भी वीडियो बना के आप लोगों लोगों को जो है दिखा दिया जाए थोड़ा सा, क्योंकि मछली पालन भी खेती में ही आता है और इन सब का खेती जो होता है तो खेती में आता ही है, तो दोनों कृषि रूप में ही आता है, तो उससे जुड़ा हुआ था, तो इसलिए हम ये मिर्च का खेत जो है आपको दिखाने की कोशिश की। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, बाय बाय।